हेलो दोस्तों, मैं हूं Yogesh और स्वागत करता हूं आप सभी का डेयरिंग ड्रीम यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये जो स्मार्टफोन होता है, स्मार्टफोन की बैटरी को हम किस तरीके से सेफ रख सकते हैं, किस तरीके से हम अपनी बैटरी को यूज कर सकते हैं ताकि वो बैटरी लंबे समय तक चले और अपनी अपने फ़ोन को किस तरीके से अपने फ्रेंड फ्रेंडली रख सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब आप फ़ोन को चार्जिंग में लगाते हैं तो उससे रिलेटेड हम बहुत सारे टिप्स देने वाले हैं, फ़ोन की बैटरी से रिलेटेड बहुत सारे टिप्स देने वाले हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जिस तरीके से हमारी ये बॉडी होती है जो बहुत ज़्यादा अगर किसी गर्म जगह टेम्परेचर पर चली जाती है तो वो कुछ इस तरीके से रिएक्ट करने लगती है, उस पर सर्वाइव करना हम लोग के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। या अगर हम लोगों के लिए अगर हम कहीं ऐसी जगह पर चले जाते हैं जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ठंडी होती है तो वहाँ भी हमारा जो शरीर होता है वो सर्वाइव नहीं कर पाता। ठीक है, तो ठीक इसी तरीके से जिस तरीके से हमारी बॉडी होती है बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं सह सकती है, बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं सह सकती है, ठीक इसी तरीके से हमारे स्मार्टफोन की बैटरी भी होती है। जिस तरीके से हम खाना खाते हैं, हमारे पैरामीटर सेट होते हैं कि ये चीज़ खाना है, इतना ही खाना है, इतने इतने टाइम पे खाना है, ठीक उसी तरीके स्मार्टफोन की जो बैटरी होती है उसका भी हर एक समय तय होता है, उसका हर एक चार्जिंग पॉइंट तय होता है कि कब उसको कितना चार्ज करना है। तो आज हम इसी चीज़ के बारे में देखने वाले हैं। देखिए, ये है मोबाइल chargingtips. अब हम इस वीडियो में आपको पूरे अच्छे से पूरे टिप्स के बारे में बताएंगे कि किस तरीके से आपकी जो बैटरी है वो पूरी हेल्दी बनी रहे, जो ज़्यादा बैकअप दे आपको और बिल्कुल स्वस्थ रहे। इसके बाद अगर आपको अगर आपको ये वीडियो अगर आप देख लेंगे तो आप अपनी बैटरी को कुछ इस तरीके से सिक्योर रख पाएंगे। अगर आपको अगर chargingtips के बारे में नहीं पता है तो अगर आप जैसे ही मन वैसे मोबाइल को चार्ज में लगा देते हो तो कुछ आपको ऐसी प्रॉब्लम झेलनी पड़ जाएगी, आपकी बैटरी बहुत ही कम दिन में डेड हो जाने वाली है। चलिए आज की वीडियो में पूरा चीज़ देख लेते हैं। पहला होता है, सबसे जो पहला पॉइंट होता है वो होता है चार्जर। ध्यान रखिएगा, आपका फ़ोन जिस भी कंपनी का है तो फ़ोन के साथ जो चार्जर मिलता है आप हो सके तो वही चार्जर यूज़ किया करिए, वो जो ओरिजिनल चार्जर होता है वही चार्जर यूज़ किया करिए। अगर बाय the way वो चार्जर आपसे कहीं खो जाता है या उसमें कुछ खराबी आ जाती है तो आप फिर से सर्विस सेंटर जाएं और उसी कंपनी का वही चार्जर लेके आएँ। इससे क्या होता है, आपका फ़ोन बहुत ही अच्छे तरीके से चार्ज होता है। कभी भी आप डुप्लीकेट चार्जर के ऊपर मत भरोसा करिए, क्योंकि ये डुप्लीकेट चार्जर जो होते हैं ये आपकी बैटरी के हेल्थ को हमेशा गिराते रहते हैं, या आपकी बैटरी को हमेशा खराब करने का काम करते हैं। तो थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लग जाए तो क्या हुआ, लेकिन जब भी जब भी आपका चार्जर की बात हो तो आप हमेशा उस फ़ोन को उस फ़ोन के, के साथ जो चार्जर आया हुआ है उस चार्जर के साथ ही चार्ज करें। और जैसे अगर आईफोन की बात करें तो आईफोन आजकल सिंगल फ़ोन आते हैं, जो बहुत ज़्यादा महंगे फ़ोन होते हैं वो अब सिंगल आने लगे हैं, विदाउट चार्जर आने लगे हैं। तो उस फ़ोन के चार्जर को अगर आपको खरीदना है तो वो फ़ोन का फ़ोन का चार्जर खरीदने के लिए आप उस फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाइए और वहाँ से जेन्युइन चार्जर ही खरीद के लाएँ। आगे है do not use phone while charging. एक चीज़ ध्यान रखिएगा, पहले आपको पता होगा कि जब हमारे कंपनियां जब हमको चार्जर देती थी, जब केबल देती थी, तो उनका केबल बहुत ही छोटा होता था। इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण था कि जब फ़ोन चार्ज हो रहा हो तो उसको आप यूज ना करें। जब फ़ोन चार्ज होता है उसको आप यूज़ करते हैं तो उस टाइम क्या होता है, हमारा फ़ोन हीट करता है और हमारे फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए जब भी ध्यान रहे, जब भी आप फ़ोन को चार्ज करें तो उसको यूज़ ना करें। फास्ट चार्जिंग और स्लो चार्जिंग के बारे में देख लेते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आज के ज़माने में बहुत सारे नए नए स्मार्टफोन आ गए हैं जिसमें एक सौ साठ वाट तक के फास्ट चार्जिंग का जो है फंक्शन आ गया है, जो पच्चीस मिनट में तीस मिनट में आपको फ़ोन को पूरा फुल चार्ज कर देता है। और उसी के साथ अगर हम इधर बात करें तो इधर स्लो चार्जर एक आता है जो मतलब हमारे फ़ोन को काफ़ी धीमे चार्ज करता है, स्लो चार्ज करता है। तो देखिए अब आप समझिए कि फास्ट चार्जर क्या करता है और स्लो चार्जर क्या करता है। जो फास्ट चार्जर होता है ये फ़ोन को क्या करता है, बहुत ही जल्दी चार्ज करता है। जैसे अगर मैं अगर मैं एक इंसान की बात करूं, अगर मैं आपको आपके भर पेट भोजन दूं आपको और खूब तेज़ी से आपको मैं मतलब खूब आपके मुंह में खूब ठूस ठूस से अगर मैं खिला दूं तो आपको कैसा लगेगा। अगर वहीं पर अगर आप किसी चीज़ को अगर अच्छे से खाते हैं, धीरे धीरे अपने अनुसार खाते हैं, तो वो आपके लिए अच्छा होगा। तो अगर आपके फ़ोन में जितना फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है आपका फ़ोन, आप उसको उतना ही फास्ट चार्जिंग के, के चार्जर से चार्ज करें। ऐसा नहीं है कि आपका फ़ोन बीस वाट चार्जिंग सपोर्ट करता है, आप उसको साठ वाट के चार्जिंग से चार्ज कर रहे हैं, तो ये आपके फ़ोन के आई सी को ख़राब कर सकता है, आपके फ़ोन के बैटरी हेल्थ को ख़राब कर सकता है और तमाम प्रॉब्लम कर सकता है। तो ये ध्यान रहे, आपका फ़ोन जितने वाट तक का चार्जर सपोर्ट करे आप उतने वाट तक के चार्जर को ही यूज़ करिए। इसके बाद ऑप्शन आजकल मार्केट में ऑप्शन आ गया है वायरलेस चार्जर। वायरलेस चार्जर ध्यान रखिएगा, वायरलेस चार्जर बहुत लोग कहते हैं वायरलेस चार्जर से फ़ोन का चार्ज करने से हमारा जो है फ़ोन खराब हो जाता है, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है। वायरलेस चार्ज करने से क्या होता है, हमारा फ़ोन थोड़ा स्लो जरूर चार्ज होता है, लेकिन क्या होता है हमारा फ़ोन अच्छे से चार्ज होता है। तो वायरलेस चार्जर एक अच्छी चीज़ है। आ, मैं रिकमेंड करूंगा कि जब भी अगर आप फ़ोन को चार्ज में लगाएं तो केबल के थ्रू लगाएं, क्योंकि वायरलेस चार्जर से फ़ोन उतने मतलब बहुत जल्दी फास्ट चार्ज नहीं हो पाता। तो इसके लिए आप जब भी फ़ोन को चार्ज करने जाए तो ज़्यादातर प्रेफर करें कि आप केबल से ही चार्ज करें। अगर इसका ऑप्शन ना हो तब आप इसको वायरलेस तरीके से चार्ज कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी आप किसी कार में जाते हैं, कार में जाने के बाद अगर आप फ़ोन को तुरंत जैसे कार खोलते हैं, कार अंदर से बहुत ज़्यादा हीट होती है, अगर कार धूप में काफ़ी टाइम से खड़ी है तो अगर बाहर का टेम्परेचर चालीस डिग्री है तो कार के अंदर का जो टेम्परेचर होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से पैंतालीस डिग्री तक का मतलब अंदर टेम्परेचर रहता है। तो उस टाइम आपको क्या करना चाहिए कि आपको कार खोलना चाहिए, कुछ देर तक वेट करना चाहिए ताकि कार थोड़ी सी ठंडी हो जाए, आपका फ़ोन भी थोड़ा ठंडा हो जाए। तो उसके बाद जब टेम्परेचर तीस तक के लगभग हो तभी आप फ़ोन को चार्ज में लगाएं। Remove mobile cover while charging. एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी आप अपना फ़ोन चार्ज में लगाएं तो हो सके तो अपने मोबाइल फ़ोन के जो कवर है उसको रिमूव करें। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, मैं मोबाइल फ़ोन के कवर को इसलिए निकालने के लिए कह रहा हूं क्योंकि जो कवर होता है ये क्या करता है, जब हमारा फ़ोन जब बैटरी जब चार्ज होती है तो थोड़ी सी हीट होती है, और जब वो हीट होती है होता है ये क्या करता है उस हीट उस हीट को बाहर नहीं निकलने देता, रोक के रखता है, जिससे हमारा जो बैटरी होती है वो कुछ और भी ज़्यादा हीट हो जाती है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए कि जब भी हम फ़ोन को चार्ज में लगाएं तो अगर बहुत ज़्यादा अगर ठंडी के दिन है तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर गर्मी के दिन है, इस समय गर्मी का दिन चल रहा है, तो जब गर्मी के दिन हो तो उसमें ध्यान रखिएगा कि आप उस समय अपने मोबाइल फ़ोन के कवर को बाहर ज़रूर से निकाल दें। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि अगर आपके पास बहुत महंगा वाला कवर है, मान लीजिए सात सौ, आठ सौ या हज़ार रुपये वाला कवर है, तो कोई दिक्कत नहीं। जब भी आप कवर खरीदने जाते हो तो उसमें लिखा रहता है कि आपका मतलब हीट जो कंज्यूम करेगा या हीट हीट को इधर से उधर ट्रांसफर कर देगा। तो अगर आप बहुत महंगा वाला कवर यूज कर रहे हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप सस्ता वाला कवर यूज कर रहे हो तो उसको फ़ोन चार्ज करते समय ज़रूर से बाहर निकाल दीजिए। फ़ोन टेम्परेचर, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जैसे हम इंसान हैं, हमें एक टेम्परेचर में रहना अच्छा लगता है। जैसे मैं अगर मैं बात करूं तो अगर हम लोग को अगर दस डिग्री से लेके तीस डिग्री तक के टेम्परेचर में रहना हो तो कोई दिक्कत नहीं होती, एक इंसान आराम से सर्वाइव कर सकता है। इसी तरीके जो फ़ोन होते हैं उनके लिए भी कुछ टेम्परेचर फिक्स किया गया है। जैसे मैं देखिए अगर यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे दिखाया गया है कि जीरो डिग्री से लेके थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक क्या होता है, ये एक नॉर्मल टेम्परेचर होता है हमारे मोबाइल के बैटरी के लिए, ठीक है। ये आईफोन का है। सेम सेम अगर हम यहाँ पे देखें एंड्रॉयड के लिए तो एंड्रॉयड के लिए भी यही पैरामीटर है, इसके लिए कुछ अलग से पैरामीटर नहीं है। देखिए ध्यान रखिएगा कि हम जीरो परसेंट जब होता है या पैंतीस परसेंट के बीच सेल्सियस के बीच में जब भी हमारा जो टेम्परेचर होता है तो वो हमारा बढ़िया होता है, उसमें हम फोन को अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। जैसे कि इंडिया में कहीं कहीं अगर ध्यान दें तो बयालीस डिग्री तक का सेल्सियस तक का भी तापमान चला जाता है। तो ऐसा नहीं है कि आप उस समय फ़ोन को नहीं यूज करोगे, ऐसा नहीं है। आप क्या करो कि उस समय फ़ोन में आप अवॉइड करो कि आप हैवी टास्क ना चलाओ, जैसे आप गेम ना खेलो ताकि आपका फ़ोन ज़्यादा हीट ना करे, कोई भी ऐसा काम ना करो जिससे आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट करे। इससे अगर आप थोड़ा बचते हैं तो आपकी Batterylife बहुत बेहतर हो जाएगी। अगर आप इससे नहीं बच पाते हैं तो अगर आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है तो आप कर सकते हो। मेरे ये समझाने का मतलब है कि आप हर बार ऐसा काम ना करें, कभी कभी जरूरत पड़ने पर आप इसको कर सकते हैं। इसके बाद है परफेक्ट बैटरी परसेंटेज। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सब लोग कहते हैं कि बैटरी जब तक बीस एकदम जीरो परसेंट ना आ जाए तब तक चार्ज में ना लगाइएगा, बैटरी तभी चार्ज से निकलनी चाहिए जब फोन हंड्रेड परसेंट चार्ज होना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा ये सब बिल्कुल अफवाह बातें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सबसे बेस्ट आज तक जो देखिए हम लोग क्या करते हैं, लिथियम आयन की बैटरी को यूज़ करते हैं और इसका एक बहुत अच्छा फार्मूला है। अगर ये बैटरी बहुत ज़्यादा चार्ज हो जाती है तो भी इसको दिक्कत होती है, और अगर बैटरी बहुत ज़्यादा अगर घट जाती है तो भी इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। अगर ये एक दो बार पे नहीं हो सकता, अगर आप ज़्यादातर अगर बैटरी को पूरा डिस्चार्ज कर देते हो या ज़्यादातर बैटरी को पूरा चार्ज कर सक, कर देते हो तब इसमें कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन अगर आप अपने बैटरी को अच्छे से रखना चाहते हैं, उसका हेल्थ बनाए रखना चाहते हैं, तो अपने बैटरी को आप अस्सी से पचासी परसेंट तक चार्ज करने के बाद उसको बाहर निकाल दीजिए। और जब भी आपका आपकी बैटरी पच्चीस से तीस परसेंट तक जाती है आप उसको दोबारा चार्ज में लगा सकते हैं। ध्यान रहे अस्सी, अगर आपका बैटरी अस्सी पचासी है तो नब्बे तक भी है तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसको निकाल सकते हैं। अगर आपकी बैटरी अगर अस्सी से नीचे है, मतलब साठ है, सत्तर है, पचास है, तो आप उसको चार्ज में लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको घर से कहीं बाहर जाना है, आपको पता है कि काफ़ी लंबे टाइम तक मुझे कोई चार्जर वार्जर नहीं मिलने वाला है, तो उस उस टाइम आप अपने फ़ोन को हंड्रेड परसेंट चार्ज करिए, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन जो बेस्ट जो हमारा जो परफेक्ट जो बैटरी परसेंटेज जो होता है वो अस्सी से पचासी से नब्बे तक होता है। अगर हम लोअर में जाते हैं तो बीस से पच्चीस से तीस परसेंट तक ही होता है। आपके फ़ोन में बहुत सारे ऐसे फंक्शन होते हैं जिसका आपको यूज़ भी नहीं होता और आप उसको हमेशा टर्न ऑन करके रखते हो। तो ध्यान रखिएगा ये जो फंक्शंस होते हैं ये भी आपके बैकग्राउंड में आपकी बैटरी का जो होता है उसको कंज्यूम कर रहे होते हैं। जैसे में जी पी एस है, वाईफाई है, ब्लूटूथ है, N F N F C है, और इसमें जो वाईफाई हॉटस्पॉट है, इसके साथ ही बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जिसका यूज नहीं है फिर भी आप उसको क्या करते हो, ऑन करके रखते हो। तो मेरे सलाह आपसे यही है कि आप इन फंक्शन को हमेशा बंद करके रखो, जब जरूरत हो उसको तभी आप ऑन करो। लेकिन एक चीज और ध्यान रखिएगा, बाय the way आप अगर वाईफाई यूज करते हो और आपको बार बार वाईफाई से कनेक्ट करना है या फिर आप हमेशा ट्रैवल करते हो, आपको जी पी एस की जरूरत है, तो अगर आप जिस फंक्शन का यूज ज्यादातर करते हो उसको ऑन ही रखना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप मतलब बार बार वाईफाई कनेक्ट करना है, बार बार वाईफाई बंद कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना। इसमें जिस फंक्शन का यूज आपको बहुत ज्यादा हो उसको आप चालू रख सकते हैं, लेकिन जिस फंक्शन का यूज आपको तो रेयरली कभी कभी होता हो, आप उसको कभी कभी करते हो, तो आप उसको ज्यादातर ऑफ ही रखेंगे। इससे क्या होगा, ये हमारी बैटरी बहुत कम से कम कंज्यूम करेगा। इसके बाद है uninstall the app that rarely use. एक चीज ध्यान रखिएगा, आपके फोन में जो भी एप्लीकेशन ऐसे हैं जिसको आप बहुत ही रेयर कंडीशन में यूज करते हो, या हफ्ता, दो हफ्ता, पंद्रह दिन, बीस दिन या एक महीने बाद किसी किसी एप्लीकेशन को अगर आप यूज करते हैं, तो ऐसे एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल कर दिए। इसलिए क्योंकि ये एप्लीकेशन जो होते हैं ये बैकग्राउंड में आपकी बैटरी को कंज्यूम कर रहे होते हैं और इसके साथ ही आपको बैटरी परसेंटेज बहुत जल्दी गिर जाता है। और इसके साथ ही मैं रिकमेंड करता हूं कि जो आप लोग फेसबुक चलाते हो, इस फेसबुक को अनइंस्टॉल करके एक फेसबुक लाइट आता है, आप उसको इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि ये जो फेसबुक होता है, जो एप्लीकेशन आता है, ये बहुत ही बड़ा एप्लीकेशन है और ये बैकग्राउंड में अपने आप को हमेशा रिफ्रेश करता रहता है, जिसकी वजह से आप फोन की बैटरी बहुत ज्यादा ये कंज्यूम करता है। तो इसलिए मैं रिकमेंड करता हूं कि आप फेसबुक के जगह फेसबुक लाइट यूज करिए, वो बिल्कुल बैटरी न के बराबर यूज करता है और वे बिल्कुल फेसबुक की तरह ही ये यूज होता है। एमोलेटेड डिस्प्ले है तो उसमें सेटिंग में जाकर आप डिस्प्ले की सेटिंग में अगर आप जाएंगे तो वहां पे डार्क मोड में सेलेक्ट करके रखिएगा। इससे क्या होगा, एमोलेटेड डिस्प्ले में क्या होता है कि ये जो जो जहां जहां ये ब्लैक दिखाई दे रहा है तो ये जो डिस्प्ले के जो भी पिक्सल्स होते हैं इसको ये टर्न ऑफ कर देता है। तो इससे क्या होता है कि इससे पावर कंज्यूम नहीं होता और हमारी बैटरी हमेशा सेफ रहती है। ध्यान रखिएगा, अगर आपका एमोलेटेड डिस्प्ले वाला अगर आपका फोन है तो उसमें आप डार्क जो है वॉलपेपर यूज किया करिए, डार्क सब चीज अगर यूज करेंगे तो उसमें क्या होगा, कम से कम बैटरी कंज्यूम होगी और आप, आपका फोन बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप देके जाएगा। वैसे भी क्या होता है, डार्क मोड में अगर आप फोन को यूज करते हैं तो बहुत सारी लाइटें आपकी आंखों पे नहीं आती हैं, जिससे आपकी आंखें भी सुरक्षित रहती हैं। नाइट में आप फोन को यूज करते हो इससे क्या होती है, वैसे कि बहुत ज्यादा तेज रोशनी वापस आती है, रिफ्लेक्ट होती है, तो आंखों में प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप फोन को डार्क मोड में यूज करते हो तो ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी और उसके साथ ही आपकी बैटरी भी बचेगी। पहला है charge smartphone from laptop. बहुत लोग कहते हैं कि भैया अगर आप लैपटॉप से अगर किसी फोन को चार्ज करते हो तो उस फोन की बैटरी खराब हो जाती है। देखो भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है।
जो आप चार्जर यूज करते हो उस चार्जर में थोड़ा सा ज़्यादा वाट का करंट आता है, इसलिए आपका फोन थोड़ा सा जल्दी चार्ज हो जाता है। लेकिन अगर आप किसी लैपटॉप में अगर केबल लगा के फोन को चार्ज करते हो तो लैपटॉप के अंदर से जो करंट आता है वो थोड़ा स्लो आता है, इसलिए आपका फोन थोड़ा सा स्लो चार्ज होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि लैपटॉप के चार्ज करने से आपकी बैटरी खराब हो जाएगी, ये हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सारी की सारी बातें अफवाह हैं। Full night charging phone. अब क्या होता है, कभी कभी बहुत लोग कहते हैं कि देखो भाई रात में फोन लगा के मत सो जाना वरना फोन फट जाएगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप रात के टाइम फोन को चार्ज में लगा के सो सकते हो। और इसके साथ अगर आपके पास आईफोन है तो आईफोन की सेटिंग में अगर आप बैटरी में जाओगे, बैटरी में जाने के बाद अगर आप बैटरी हेल्थ में जाओगे तो यहाँ पे नीचे अगर आप ध्यान दोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है जिसमें आता है ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग। इसको अगर आप ऑन कर दोगे तो ये क्या करता है, ये आपके हर रोज जब भी आप बैटरी को चार्ज करते हो तो ये टाइम को क्या करता है, रिकॉर्ड करके रख लेता है। वो समझ जाता है कि आप फोन को कितने बजे चार्ज पे लगाते हो। तो जब भी आपको फोन को चार्ज पे लगाते हो तो ये फोन को अस्सी परसेंट चार्ज करके बाकी बाय the way आप ग्यारह बजे सोते हो, सुबह पाँच बजे उठते हो, तो अगर आप ग्यारह बजे फोन को चार्ज में लगा देते हो तो ये फोन क्या करेगा, अस्सी परसेंट ये चार्ज हो जाएगा, उसके बाद बीस परसेंट ये चार्ज नहीं होगा, उसके बाद चार्जर कट हो जाएगा। अगर आप पांच बजे उठने वाले हो तो ये फोन खुद चार बजे ही अपने आप को फिर प्लग इन कर लेगा, मतलब केबल लगी रहेगी ऑटोमेटिक, फिर सॉफ्टवेयर के थ्रू ये चार्ज होने लगेगा, ऑन हो जाएगा, चार्ज होने लगेगा और पांच बजे आपको हंड्रेड परसेंट ही मिलेगा। तो अगर आपके फोन में अगर ऐसा कोई फीचर्स है तो फिर बहुत अच्छा है, आप इसको ऑन करके रखिए। अगर ऐसा फीचर्स नहीं है तो ये जो यहाँ पे जो एंड्रॉइड फोन है, जो नए नए फोन आ रहे हैं, इसमें अब ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। आपके जो नए फोन आ रहे हैं, नई टेक्नोलॉजी है, नई चीजें हैं, जो पुरानी प्रॉब्लम थी उनको सॉल्व कर दिया गया है। लेकिन अगर आपके पास बहुत ही पुराना कोई फोन है तो उसको आप रात में चार्ज में लगा के ना सोएं। लेकिन अगर आपके पास कोई नया इस समय लेटेस्ट जनरेशन का कोई फोन है तो आप उसको रात में चार्ज में लगा के सो सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Never charge the phone on the bed under pillow. क्या होता है, कभी कभी बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं कि क्या करते हैं, फोन को चार्ज में लगा लेंगे, उसके बाद फोन को तकिए के अंदर रख लेते हैं या कंबल के अंदर रख लेते हैं। तो देखिए भाई, अगर आप फोन को तकिए के अंदर या कंबल के अंदर रख लेते हो, अगर रख के आप सो जाते हो, तो इससे क्या होता है कि फोन के अंदर की जो हीट होती है वो बाहर नहीं निकल पाती है। इससे क्या होता है, इससे आपकी बैटरी के ऊपर भी इफेक्ट आता है। उसके बाद क्या होता है, फोन आपका बहुत तेजी से चार्ज नहीं हो पाता, फोन बहुत ही स्लो चार्ज होता है। अगर आप बैटरी के अंदर जब टेम्परेचर हाई हो जाता है तो बैटरी अच्छे से अपने आप को चार्ज भी नहीं कर पाती, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। तो मैं यही कहूंगा कि जब भी आप सोते हो तो फोन को अपने तकिए के अंदर या फिर अपने कंबल के अंदर फोन को कभी भी ना लेके सोएं, हमेशा फोन को टेबल पे चार्ज में लगा के रख दें। Do not use broken cable. अब देखिए ध्यान रखिए, बहुत लोगों को मैं देखता हूँ कि उनकी केबल टूट चुकी है फिर भी उसको फोन में लगा के ऐठे पैठे पड़े हैं, कैसे भी करके मेरा फोन चार्ज हो जाए। तो महाराज ध्यान रखिए इस बात का कि ये जो आपकी जो केबल जो कटी हुई है ये आपके फ़ोन के लिए बहुत ही डैमेज है, बहुत ही ख़राब कर सकता है आपके फ़ोन को। आपके फ़ोन के अंदर जो आईसी लगी हुई है उनको ये डैमेज कर सकता है। ऐसे आपका फ़ोन बहुत तेज़ी से चार्ज नहीं हो पाता है। तो आप हमेशा जो ब्रोकन केबल होती हैं उनको हमेशा अवॉइड किया करिए।
आप जब भी केबल खरीदा करिए तो आप ओरिजिनल कंपनी का केबल खरीदा करिए, क्योंकि आप जब महंगा फ़ोन खरीद सकते हैं तो आप पाँच सात सौ तक का चार्जर और केबल भी अफोर्ड कर सकते हैं। और इससे क्या होगा, आपके फ़ोन की लाइफ जो होती है बहुत अच्छे से बनी रहती है। ठीक वैसे ही जैसे इंसान होता है, इंसान को अच्छी डाइट चाहिए होती है, अच्छा सब कुछ चाहिए होता है, तो ठीक उसी तरीके से हम अपने फ़ोन को भी अच्छे केबल से रख सकते हैं। इसमें मैंने जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये मैंने लेटेस्ट जनरेशन को लेके दी है। अगर आपके पास बहुत ही पुराना फ़ोन है, बहुत ही पुराना फ़ोन है तो तो उसको उस तरीके से चलाइएगा। लेकिन अभी जो मैंने इसको जानकारी दी है इस वीडियो में, इस वीडियो में मैं अभी लेटेस्ट फ़ोन के लेके बात किया हूँ कि रात भर चार्ज में लगा के छोड़ सकते हैं, तो दो तीन दिन चार्ज में लगा दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन को यूज कर सकते हैं और इस तरीके से फ़ोन को यूज करिए और अपने फ़ोन की बैटरी को आप बहुत ही अच्छे से बचा सकते हैं। एक चीज़ मैं और रिकमेंड करना चाहता हूँ, जैसे क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, battery saver application Play Store से डाउनलोड कर लेते हैं और उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो आप अलग से एप्लीकेशन बैटरी सेवर का जब भी आप डाउनलोड करते हो तो वो आपकी बहुत ही ज़्यादा बैटरी ले लेता है। इसलिए आपके फ़ोन के अंदर जो बैटरी सेविंग मोड है आप उसका यूज़ करें, ना कि बाहर से कोई एप्लीकेशन अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करें, क्योंकि वो जो एप्लीकेशन होता है वो बैकग्राउंड में सारे एप्लीकेशन को किल करता रहता है, जिससे वो बैटरी भी बहुत अच्छी खासी कंज्यूम करता है। तो आपके फ़ोन के अंदर जो बैटरी सेविंग मोड है आप उसको हमेशा ऑन रखें, या जब भी आपको लगे कि नहीं आ, काफ़ी लंबे टाइम तक मुझे चार्जर नहीं मिलने वाला, मैं चार्ज नहीं कर पाऊंगा फ़ोन को, तो उस टाइम फ़ोन के अंदर जो ऑप्शन आता है बैटरी सेविंग मोड का, आप उसको ऑन करके रखें। इससे आपको अच्छा खासा बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही technical वीडियो को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हमेशा ऐसी technical चीजों को लेकर इस वीडियो पे, इस चैनल पे आता रहूंगा। इसके साथ ही अगर आप अपने साथ साथ अगर अपने दोस्तों, अपने किसी रिश्तेदारों का अगर ये नॉलेज देना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर से शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।